मान्ये पेदान मंत्र जी नमस्कार मेरा नाम दीपेश हईवार है मैं शार्ष की उस्तरमार में क्विद्भाला एंदॉट पर्विदब मुपाल का कक्षा दज्वी का अचातर में आजकर बच्चों में कालपनी खेल और इंस्तरग्राम की लस्त एक सामान्य सी बात हो गई है ऐसे समय में आपनी पढ़ाई पर कैसे ध्यान के इंदृत करें मानिय सर मेरा आपसे ये प्रिशन है कि हम बिना ध्यान भटकाई अपनी पढ़ाई पर केसे ध्यान केंद्रिक करें मैं इस सम्मध में आपसे वाद दर्शन चाटाऊं धन्यवाद धन्यवाद दिपेश माननिय प्रधान मंतरी जी अधिताब गुपता का प्रशन इंडिया टीवी द्वारा चुना गया है अधिताब हमसे आभासी माध्यम से जुड़े रहे हैं अधिताब अपना प्रशन पूछिए मेरा नाम अधिताब गुपता है मैं 10th क्लास में पढ़ता हूँ जैसे कि टिकनोलोजी बढ़ती जारी है वैसे भी हमारी डिस्ट्राक्शन जो है वह बढ़ती जारी है हमारा फोकस पढ़ाई पे कम होता है और सोचल मीडिया पे जाद होता है धन्यवाद अदिताप, हौनरीब अच्छी एज़ कुम चामक्सी राइ on a subject that is central to many students. Her question has been selected by Republic TV. कमक्सी, please ask your question. इस प्रशनका चुनाव जी टीबी द्वारा किया गया है मनन मित्तल हमसे आभासी माध्यम से जुड़े है मनन क्रिपे आपना प्रशन पूछिए नमस्ते प्रधान मंती जी मैं मनन मित्तल डीपेस बैंगलोर साउथ से बोल रहा हूं मुझे आपसे एक प्रशन है ओनलाइन पढ़ाई करते वक्त बहुत सारे डिस्ट्राक्शन होते हैं जैसे की ओनलाइन गेमिंग वगेरा वगेरा हम इससे कैसे बचेंगे ये स्टूड़न्ट है क्या? ओगेजेट में गोते रहते हो गे धन्यवाद मनन माननिय प्रधान मंती जी दिपेश अधिताव कमाक्षी एवं मननन परिक्षा में आने व्याले व्यवधान पर और इससे कैसे बाहर निकले इस विशय पर आपसे मार्क दर्शन चाहते हैं क्रिप्या मार्क दर्शन करें माननिय प्रधान मंती जी सबसे पहले तो निर्णय ये करना है कि आप स्मार्ट है कि गेजेट स्मार्ट है कभी कभी तो लगता है कि आप अपने से भी जादा गेजेट को जादा स्मार्ट मान लेते हैं और गल्ती वहीशे शुरू हो जाती है आप विश्वास करिए परमात्मा ने आपको बहुत शक्ति दी हैं कि आप स्मार्ट है कि गेजेट कि आप से स्मार्ट नहीं हो सकता है आपकी जितनी स्मार्टनेस ज्यादा होगी उतना गेजेट का सही उप्योग आप कर पाएंगे वह एक इंस्टूमेंट है जो आपकी गती में नई तेजी लाता है ये अगर हमारी सोच बनी रही तो मैं समझता हूँ कि शायद शायद आप उससे छुटकारा पाएंगे दूसरा देश के लिए बहुत बड़ी चिंता का विशह है जी मुझे कोई बता रहा था कि भारत में एवरीज छे गंते लोग स्क्रीन पे लगाते हैं छे गंते अब जो इसका बिजनेस करते हैं उनके लिए तो खुशी की बात है जब मोबाइल फोन पर टॉक टाइम होता था तो टॉक टाइम में कहते हैं कि उस समय एवरेज 20 मिनिट जाती थी लेकिन जब से स्क्रीन और उसमें से रिल क्या होता है एक बार शुरू करने के बार निकलते हैं कि उसमें से बाहर क्या होता है नहीं बोलेंगे अच्छा आप लोग कोई रील देखते नहीं है नहीं देखते हैं ना तो फिर शर्माते क्यों हो बताओ ना निकलते हैं के बार अंदर से देखिए हमारी क्रियेटिव उमर और हमारी क्रियेटिविटी का सामर्थ अगर एवरेज हिंदुस्तान में अच्छे गंटे स्क्रीन पर जाएं तो यह बहुत चिंता का विशर है एक प्रकार से गैजेट हमें गुलाम बना देता है हम उसके गुलाम बनकर कर जी नहीं सकते हैं पर मात्मा ने हमें एक स्वतंत्र अस्तित्व दिया है स्वतंत्र व्यक्तित्व दिया है और इसलिए हमें सचेत रहना चाहिए कि कहीं मैं इसका गुलाम तो नहीं हूँ आपने देखा होगा आप कभी भी देखे होगे मेरे हाथ में कभी कोई मुबाइल फोन शायद आप प्रेयरली कभी देखा होगा मैंने क्यों अपने आपको समाल के रखा हुआ है जबकि मैं एक्टिव बहुत हूँ उसके लिए समय मैंने तई किया हुआ है उस समय के बहार में ज्यादा नहीं करता हूँ और इसलिए लोग तो मैंने देखा है अच्छी मीटिंग चल रही है यह बहुत अच्छी और थोड़ा सा वाइब्रेशन आया तो ऐसे निकाल के देखता है कि मैं समझता हूँ कि हमने खुदिने कोशिश करनी चाहिए कि हम इन गैजेट्स के गुलाम नहीं बनेंगे मैं एक स्वतंत्र व्यक्टीक रहूँ मेरा स्वतंत्र अस्थीक रहे और उसमें से जो मेरे काम की चीज है उस तक ही मैं सिमित रहूँगा मैं टेक्लोलोजी का उप्योग करूँगा मैं टेक्लोलोजी जब भागूँगा नहीं लेकिन मैं उसकी उप्योगीता और आवश्यक्ता अपने मुताबिक करूँगा अब मा लीजिये आपने ओनलाइन धोसा बनाने की बढ़िया रेसिपी पढ़ ली घंटा लगा दिया कौन-कौन से इंग्रेडियन्स होते हैं वो भी कर लिया पेड बर जाएगा क्या बर जाएगा क्या नहीं बरेगा न उसके लिए तो दोसा बना के खाना पुड़ेगा न और इसलिए गेजेट जो परुस्ता है वो आपको पुनता नहीं देता है आपके भीतर का सामर्त आप आपने देखा होगा पहले की जमाने में बच्चे बड़े आराम से पहड़ा कर देते थे पहड़ा बोलते हैं और बड़े आराम से बोलते हैं और मैंने देखा है कि जो भारत के बच्चे विदेश जाते तो विदेश के लोगों को बड़ा अश्रे होता था कि यह कैसे इतना पहाड़ा बोल देता है अब उसको कुछ लगता नहीं था अब आप देखे धीरी धीरी क्या हो गया है हमें पहड़ा बोलने वारा बच्चा धूमना पड़ता है क्यों उसको अब आग गया है हो गया याने हम अपनी क्षमता खो रहे हैं हमें अपनी क्षमता खोए बिना क्षमता को आगे बढ़ाना यह हमें कौंसियसली प्रयास करना पड़ेगा अधर्वाइज धीरे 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 करके वो विधा खतम हो जाएगी हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने आपको लगाता टेस्ट करते रहें मुझे आता है कि नहीं आता है बना तो आजकल तो आटिप्शियल इंटरिजिंस के इतने प्लेटफॉर्म आए है कि कि आपको कुछ करने के जरूत नहीं है उस प्लेटफॉर्म पे जागर के चैट पर तले जाएगी तो आपको दुनिया भर की चीजे बतागर कर दे देता है वो तो गूगल से भी एक स्टैप आगे चला गया है अगर आप उस पर फस गए तो आपकी क्रिएटिविटी खतम ह हो जाएगी और इसलिए मेरा तो आगर रहेगा कि आप दूसरा है हमारी हाँ आरोग्य का जो शास्त्र है पुरातन भारत में आरोग्य का उसमें उप्वास की परंपरा होती है कुछ जरा ऐसा लगता है तो आप फास्टिंग करो कुछ हमारे देश में कुछ रिलीजियस रिज्यूल्स में भी होता है फास्टिंग करो अब वक्त बदल चुका है तो मैं आपको कहूंगा क्या आप हफ्ते में कुछ दिन या दिन में कुछ घंटे यह टेक्नोलोजी का फास्टिंग कर सकते हैं क्या कि उतने घंटे उस तरफ जाएंगे ही नहीं कि आपने देखा वोगा कई परिवार होते हैं गर्वे बड़ा दस्वी बारवी बड़ा टेंशन शुरू में जाता है शाले कार का मदूता है करते हैं परिवार वाले अगली सल कुछ निहां वह बारवी है अशा ही चलता है गर में और फिर टीवी पे भी कपड़ा लगा देते हैं, हाँ नो TV क्यों एकजाम है? दस वी के एकजाम है, बारवी के एकजाम है. अगर हम इतने जागुन होगे, के टी वी पर तो परदा लगा देते हैं, लेकिन क्या हम स्वभाव से तै कर सकते हैं, कि सबता हमें एक दिन मेरा डिजिटल फास्टिंग होगा नो डिजिटल डिवाइस मैं किसी को हाथ नहीं नगाऊंगा उसमें से जो फायदा होता है उसको अबजर कीजिए धीरे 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 आपको उसका समय बढ़ाने का मन करेगा उसी प्रकार से हमने देखा है कि परिवार हमारे तो छोटे होते जा अब परिवार भी इस डिजिटल दुनिया में फोस रहे हैं कि एक घर में मा बेता बहन भाई पापा सब रह रहे हैं और एक यह कमरे में वह उसको वाट्ट सब कर रहा है कि मैं आपके इक बात बता रहू हुए है आप मा भी पापा को वाट्ट सब करेगी देखा होगा आपने घर में सब बैठे हैं साप में हर अपने मुबाइल में ख्वया हुआ है उधर देख रहा है इधर देख रहा है यही हो गया है ना मुझे बताईए परिवार कैसे चलेगा जी पहले तो बस में ट्रेन में जाते थे तो लोग गपे मारते थे अब अगर कनेक्टिविटी मिल गई तो पहला काम यही जैसे दुनिया भर का काम उनी के पास है उनके बिना दुनिया रुख जाने वाली है यह जो बिमारिया है इस को हमें पहचानना होगा हम अगर इन बिमारियों को पहचानेंगे तो हम बिमारियों से मुक्त हो सकते हैं और इसलिए मेरा आग्र है घर में भी कि क्या आप एक एरिया तै कर सकते हैं क्या परिवार में जाके आज ही तै कीजिए एक एरिया तै करी यह एरिया जो है नो टेक्नलोजी जोन, मतलब वहाँ टेक्नलोजी को एंट्री नहीं मिलेगी, वहाँ आना है घर के उस कौने में, तो मोबैल वहाँ रखते आओ, और वहाँ आराम से बैठेंगे बाते करेंगे, नो टेक्नलोजी जोन, भर के अंदर भी एक कौना बना दीजिए, जैसे आपको जीवन जीने का आनन्द सुरू होगा, आनन्द अगर सुरू होगा तो आप उसकी गुलामी में से बाहर आओगे, बहुत बहुत धैनवाद